सुहागपुर के ग्राम माच्छा में नर्मदा के तट पर अटल ब्रिक्षभियान के दूसरे चरण में पीपल एवं वर्गद के पेर लगा कर पौधारोपन किया गया। यह कार्या गजेंद्र ठाकुर एवं सभी सहयोगी टीम द्वारा किया गया। गजेंद्र ठाकुर ने बताया कि यह कार्यक्रम सुहागपुर ग्लॉक के सभी 13 नर्मदा घान्ट पर किया जाना है। इसका कारण यह है कि पेर अपनी जड़ों के माध्यम से मिटी को मजढूती से पकड़ कर रखते है वह पेर पौधे कम होते जा रहे हैं। नर्मदा तट पर ब्रिक्षों की अधिक्ता रहने से मृदा का क्षरन रुकेगा और प्रकृती सुरक्षित रहेगी। और धार्मिक महत्तब की दृष्टी से पीपल और बर्गद को पूजनिय माना गया है और यह दीरधायू ब्रिक्ष है। पीपल ही मातर एक ऐसा ब्रिक्ष है जो हम मनुश्यों को ऑक्सीजन उपलब्द कराता है सोहागपुर में गजेंद्र ठाकुर के साथ रूप सिंध केवट, हीरा केवट, पूपिंद्र, श्रवन कुमार, ब्रजेश कीर एवं सभी सहयोगी टीम ने इस कार्यक्रम अपना सहयो जो दिया